हेलो फ्रेंग्स वल्कम बैक तो दे चानल आज है 17 एप्रिल 2021 और आज दिन है सैटरडे का और आज अच्छली मैं दुबारा से NH24 गया था अगर आपने दो दिन पहले का वीडियो देखा है तो मैं NH24 गया था आदिप्ते वर्ल्ड सिटी की एक विजिट करने के लिए लेकिन क बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है तो देखिए ये वीडियो और जो लोग मेरे चैनल पर पहली बारा है मेरे नाम है शिशिर और मैं डेली डेली एंटियार के वीडियो पोस्ट करता हूं स्पेशली नॉइडा के वीडियो तो अगर आपको डेली एंटियो चाहिए फटा-फ वेव सिटी एनेच 24 गाजियाबाद वाले एरिया में और मैं आपको आज दिखाऊंगा कि वेव सिटी के अंदर फिलहाल क्या सिच्वेशन है और यहां पे कहां कहां डेवलोप्मेंट हो रही है आप जो मेरे सामने देख रहे है पूरा एरिया प्लोटिंग का है आप देख अगर आप देखें तो यहां पर काफी सारे आपको इंडिपेंडेंट फ्लोर्स दिख जाएंगे यहां पर तो आप देख सकते हैं यहां पर काफी सारे इंडिपेंडेंट फ्लोर्स में लोग शिफ्ट हो चुके हैं लोग रह रहे हैं और यहां पर छोटे-छोटे ब्रोकर ने अपने शॉप लगा हुए है और कॉमर्शल जो है वह डेवलॉप हो रहा है तो यह है वेव सिटी 5000 एकर अप्रॉक्सिमेटली 5000 एकर में यह पूरा टाउंशिप है और अभी यहां पर आप देखी सकते हैं अभी काफी डेवलॉपमेंट का काफी स्कोप है लोग अभी प्ल प्रोजेक्ट बन रहा है आप देख सकते हैं और मैं यहां से राइट ले लूँगा एनेच 24 के ऊपर यह बहुत ही एक हुज लैंड बैंक है जो वेव के पास है जहां पर रेसिरेंशल डेवलॉपमेंट अभी चल रही है तो मेरे लेफ्ट में जो अभी आपको दिख रहा ह यह लेख यहां पर दिख रही है यहां पर इंडिपेंडेंट फ्लोर्स और प्लोर्स दोनों ही आपको मिल जाएंगी तो किंग्स वूड एंकलेव के नाम से अभी जो आपको सामने दिख रहे हैं काफी ब्यूटिफुल इंडिपेंडेंट फ्लोर्स बने वे हैं और अभी आपको जो यह एरिया दिख रहा है यह एक प्लोटिंग वाला एरिया है यहां पर प्लोट्स लेके लोगों ने अपने घर डिवलॉप किये हैं और यह है किंग्स वूड एंकलेव और सामने जो आपको दिख रहा है यह है एक हाई राइस सोसाइटी ड्रीम होम्स के नाम से तो अभी हम चलेंगे ड्रीम होम्स तक और देखेंगे यहां पर आगे और क्या क्या डिवलॉप हो रहा है तो यह आपके सामने है ड्रीम होम्स के नाम से हाई राइस और अभी यहां पर फिनीशिंग का काम चल रहा है फिलहाल मुझे यहां पर किसी भी बैलकनी में कपड़े या फिर एसी का एसी की यूनिट नहीं नज़र आ रही है मतला अभी यहां पर लोग शिफ्ट नहीं और जैसा मैंने आपको किंग्स वूड एंकलेव दिखाया लेफ्ट में जो भी आपको दिख रहा है यह है स्प्रिंग वूड एंकलेव और यहां पर पॉलीस स्टेशन के लिए लैंड छोड़ी हुई है तो आप देखी सकते हैं यहां पर अपना खुद का पॉलीस स्टेश कि अब भी आप लेफ्ट में देख रहे हैं यह पाइंड वूड एंकलेव के नाम से यहां पर फ्लोर्स बने वेए हैं तो पूरा एक राउंड लगा लिया है मैंने पाइंड वूड एंक्लेव तो सारे जितने भी एंकलेव हैं इंडीपेंडन फ्लोर्स और हाई-डाइज हमने सारे देख लिए हैं तो ये पाइन वोट का बैक साइड है और ये सामने जो आपको रोड दिख रही है ये दुबारा से मुझे एंट्री एक्जिट पे ले जाएगे यहाँ पे काफी सारा डेवलोपमेंट अभी होना है अगर आप लेफ्ट में देखेंगे तो काफी सारे रोड आपको अंदर जाते वे देखेंगे रोड्स का एक बहुत ही वाइड नेटवर्क है यहां पे और रोड्स सारे बने हुए हैं बहुत चोड़े चोड़े सडके हैं और कुछ इस तरह से जो आप देख रहे हैं अभी सामने इंडिपेंडेंट फ्लोर्स की यहां पे मेजॉरिटी हैं आपको यहां पे हर जगा इंड इंडिपेंडेंट फ्लोर्स मिल जाएंगे और इंडिपेंडेंट फ्लोर्स सारे उकुपाइड है लोग रह रहे हैं ऐसा नहीं है कि यहां पे कोई नहीं रह रहा और बिल्कुल सुनसान एरिया है यहां पे हर जगा लोग रह रहे हैं प्लोट्स में लोगों ने घर बनाए हुए हैं तो काफी अच्छी जगा है रहने के लिए अगर आपको दिल्ली से नजदीक कहीं पर कम बजट में आपको इंडिपेंडेंट फ्लोर यह फिर प्लॉट्स चाहिए तो मुझे लगता है इस से बेटर आप्शन आपको नहीं मिलेगा क्योंकि यह पूरा का पूरा जो 5000 हजार एकड़ है यह एक प्लॉटिंग और इंडिपेंडेंट फ्लोर की कम्यूनिटी है और यह आ गया सामने जो में एंट्री एक्जिट है यहां की अभी फिलाहाल यहां पर कोई गेट बनावा नहीं नज़र आ रहा आपको क्योंकि अभी यहां पर काम होना बाकी है यह है वेव सिटी दस मिनिट में डेली एंटर कर सकते हैं तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है यहां तक अगर आपने देखा है तो फटा फटा से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पिछले साथ महिने से दोसों से भी जादा वीडियो मैं डेली एंट्सियार के पोस्ट कर एंटर कर लीडियो नाइब कर लादा लेदा वीडियो आफे यहां शीडियो